दोस्तों नमस्कार, सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल और गुड इवनिंग। दोस्तों आज का जो video है बड़ा थोड़ा सा उन लोगों के लिए घातक है जो आज जो थे थोड़ा सा इमोशनल हो गए। आपने गाना सुना होगा दोस्तों, हंसता हुआ नूरानी चेहरा, लेकिन यहाँ तो हमने रोता हुआ एक नूरानी चेहरा देखा, जिस नूरानी चेहरे को रोते हुए देख करके अचानक से दिलों की धड़कनें तेज हो गईं, मीडिया की धड़कनें सौ की स्पीड से भागने लगी, लोगों की पत्तलकारों की जुबान और कलमें जो थीं अपनी जीभ लपलपाने लगी, केवल चाटने के लिए, उन शब्दों को बखेरने के लिए बेचैन हो गईं, जिन शब्दों को बखेरने के लिए और झूठ फैलाने के लिए व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से लेकर के गोदी मीडिया के कलम वाले लोग तैयार थे, बोलियां लग चुकी थीं, दरबार में तय हो चुका था कि Action Sound का Drama पूरी तरह से होना चाहिए, पूरी तैयारियां की गई थी। आज वो आने वाले थे जिनका चेहरा नूरानी था, आज वो अपने कुछ रंग कुछ अभिनय दिखाने वाले थे जिनका चेहरा नूरानी था। उस नूरानी चेहरे के पीछे कुछ नूरानी घोषणाएं छुपी होती तो ज्यादा अच्छा होता। उस नूरानी चेहरे का बस एक ही वादा था, उस नूर से मिलाने का कि साहब आप बस उस नूर से मिल लो, ना दवा मिलेगी ना वैक्सीन मिलेगी, बस इसी में सब्र कर लो कि मैं सीधे आपको राम से मिलवा रहा हूं। भगवान श्री राम का मंदिर तो बना, लेकिन जय श्री राम से मिलवाने की मिलवाने की सौगात तो हमारे उन नूरानी चेहरे वाले साहब ने दे दी, जिसके बारे में तो यार कल्पना ही कर सकते हैं। लेकिन जो कल्पना थी वो थोड़ी सी अधूरी रह जाती, क्योंकि इस कल्पना में अभी बहुत कुछ जुड़ना बाकी जो था, क्योंकि आज Social Media पर Action Drama फुल पैक होना जरूरी था। कलम वाले लोगों के लिए कुछ शब्द जो मिलने वाले थे, और ऐसे शब्द जिनकी वो बखेड़ सके खुशबू और बदबू कि इसको किस तरह से चलाया जाए। वो तो शुक्र हो लोगों की समझदारी का कि आज फिर उस चीज को देखते हुए, उन शब्दों को सुनते हुए, उस नूरानी चेहरे के जुबान से निकले हुए उस नूर को टपकते हुए, उस नूर को और उस शऊर को लोगों ने लपक लिया, क्योंकि देखा है उस नूरानी चेहरे के ऊपर जब जब आंसू आते हैं तब तब देश में कुछ ना कुछ गड़बड़ होने वाली होती है। लेकिन यहाँ पर जब हमारे साहब आए बोलने के लिए, तब उन्होंने क्या बोला कि भैया बीमारी का इलाज उपचार है। लेकिन Social Media पे लोग बोले अरे साहब वो तो बात मान ली कि उपचार है, लेकिन वैक्सीन कहाँ है, वैक्सीन दे दो भैया। प्रधानमंत्री मोदी जी लकड़ी मत दीजिए, अनाथ जला दीजिए, पेट्रोल में डाल दीजिए, टायर लगा करके जला दीजिए, हमें मंजूर है, लेकिन जो आने वाली पीढ़ियां हैं उनको वैक्सीन दे के कम से कम बचा लीजिए। आज तो कम से कम आप अपना प्रवचन ना देते, आज कम से कम हंसी खुशी के साथ आज आ जाते कि मैं दो महीने के अंदर पूरे हिंदुस्तान को वैक्सीनेट कर दूंगा। ये मेरा वादा है, ये मेरी श्रद्धांजलि है सवा सौ करोड़ लोगों के लिए जिन्होंने अपने खोए हैं।
कुछ इस स्टाइल में बोलते यार थोड़ा मजा आ जाता। लेकिन प्रधानमंत्री तो प्रधानमंत्री हैं, क्योंकि वो जिस तरह से रिएक्ट किए और जिस तरह से उनका गला रुध गया, देख करके मेरे दिल में भी पीड़ा उठाई, क्योंकि इस पीड़ा के पीछे छुपा हुआ एक भाव था कि जहां एक तरफ 150 देशों की कभी सहायता कर रहे थे साहिब, तभी दावा किया जा रहा था कि विश्व गुरु भारत जो है वैक्सीन बांट रहा है, लेकिन उसकी भी पोल खुल जाती है जब संबित पात्रा बोलता है कि साढ़े छः करोड़ वैक्सीन जो थी हमें बेचनी थी, हमारा मतलब करार हो चुका था, वो तो लाइबिलिटी थी, केवल सवा करोड़ वैक्सीन हमने फ्री भेजी। भाई सवा सात करोड़ का जो एकदम खुलासा जो हुआ, प्रभु को बहुत दर्द हुआ। प्रभु का दर्द आज टीवी में लाइव चमक आया। आप तो जानते ही है ना कि साहिब को कितना तजुर्बा है हर चीज़ का। साहिब मतलब महान, मतलब ग्रेट। अब यहां पर राहुल गांधी जो है फालतू में फिर के लेने आ जाते हैं, फिर टूल किट ले आते हैं राहुल गांधी। समझ में नहीं आता, पता नहीं कितनी टूल किट रखे बैठे, हर बार एक सवाल ठोक देते हैं, करना धन्ना कुछ नहीं। आईवाईसी के लोगों को लगा रखा है, तुम मरो, तुम करो काम। तो आईवाईसी के लोग कर रहे हैं सेवा और एक संघ वाले भी सेवा नहीं कर रहे, उन्होंने मोदी जी को परेशान कर रखा है। बीजेपी के सारे नेता, एमपी, एमएलए, सारे नेता कब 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 तो करते रहते हैं, लेकिन उनको फील्ड में नहीं दिखता। लेटरबाजी करते रहते हैं संतोष गंगवार कि यूपी के ये हालात हो गए, फलाने बीजेपी के मर गए, ये हो गया, वो हो गया। अरे भाई उनको लेटर लिखने से अच्छा है कम से कम यार फील्ड में काम करके दिखाओ, मोदी जी की बदनामी कराते हो। और वो ऊपर से राहुल गांधी, अब वो क्या लिख रहे हैं, mister Modi vaccinate don't procrastinate. मतलब यार क्या यार, देखो ना जो मैं बोल रहा था कि वैक्सीन दो यार, ये तो बहुत हो चुका, तो ये चल निकला। और साथ में एक खबर कि वो ट्वीट, खबर को एक ट्वीट करते हैं, 70% of district have received less than 20 dose per 100 population, 100 में केवल 20 लोगों को टीका लगाए। इससे पता चल जाता है कि सरकार वैक्सीनेशन के प्रति कितनी ज्यादा गंभीर है। केवल Action लाइट Drama से कुछ नहीं होने वाला साहब, कुछ ऐसा करके दिखाइए ना, सोनू सूद जैसा सॉलिड, कुछ ऐसी फिल्म जो एकदम मतलब डंडे गाड़ दे, झंडे गाड़ दे, मतलब पता चले कि 2 महीने के अंदर वैक्सीनेशन हो गया इंडिया का। अरे सारे के सारे चुप हो जाएंगे, सब जितने भी बोल रहे हैं ना ये सबकी जुबान बंद हो जाएगी साहब, मैं पक्का बता रहा हूं। लेकिन लोग नहीं सुनते। अब आपके सिंधिया जी को ले लीजिए। अब सिंधिया जी ने देखिए आज ट्वीट किया, उन्होंने भारत निर्माता बोल दिया। किनको बोल दिया? राहुल गांधी जी के पिताजी स्वर्गीय राजीव गांधी को। तो भाई अब बीजेपी में हैं, उनको याद नहीं रहता, भूल जाते हैं क्या महाराज? अब महाराज ने ये चीजें बोल दी, तब थोड़ी देर बाद, एक घंटे बाद फोन करवाया आपने तो उन्होंने हटा लिया, लेकिन फिर भी नहीं करना चाहिए था ना, भारत का निर्माता क्यों बोला उनको? लेकिन देखिए अब वो हटा लिया तो और भी बुरा हो गया। कांग्रेस वालों ने उनकी क्लास ले ली। कांग्रेस वाले बोलने लगे, पूछने लगे महाराज से कि आप पर कब से बैंड लग गया, आपको कब से बीजेपी की बात मानने लगे, इतने बोलने की आज़ादी कहाँ चलेगी, कांग्रेस में आपको बोलने की आज़ादी थी, वहाँ पे आपको बोलने की आज़ादी नहीं है। और कांग्रेस के नेता जो ना धड़ाधड़ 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 सिंधिया जी की ना उतारने लगे।
यार मुझे भी दुख हो रहा था, पक्का हो रहा था, इसलिए सोच सोच कर परेशान हो रहा था कि मैंने यार करें क्या यार, सिंधिया जी इतने अच्छे आदमी, महाराजा आदमी, किसी की सुनते नहीं, राहुल गांधी की नहीं सुनी उन्होंने भैया, तो एकदम छोड़ के चले आए। तो कम से कम यार मोदी जी की आपने फोन किया था क्या सिंधिया जी को? बता दीजिएगा, थोड़ा हम बचा लेंगे आपको, मतलब आपका नाम नहीं आने देंगे न्यूज़ में, पक्का कसम से, गॉड प्रॉमिस। हाँ तो बस ये कांग्रेस वाले बोलते रहे, राजा दिग्विजय सिंह भी बोले ओ महाराज को क्या हो गया भाई, तो ये थोड़ा गलत हुआ ना। अब सिंधिया जी ने जब लिखा कि भारत अखंड भारत, तो अखंड भारत तो था उस टाइम भी था, और आज अखंड खंड हो गया, तो यार अब उसमें हम क्या करें भाई। नेहरू जी कर नेहरू जी करके गए जो कुछ करके गए, ऊपर से सिंधिया जी ने पूरी पिक्चर और पूरी फिल्म बेकार कर दी। ना आया रोना साहिब का काम, क्योंकि भारत निर्माता किसी और को बता दिया, रंग में भंग महाराज ने कर दिया, और महाराज के उस ट्वीट के रंग में भंग कर दिया कांग्रेस के नेताओं ने, जो सवाल उन पर उठा दिए कि महाराजा जी, महाराज सिंधिया जी, आप कब से ए, मतलब चुप रहना सीख गए, आप कब से ट्वीट हटाना सीख गए, कांग्रेस में तो आपको इतनी आज़ादी थी। लेकिन दोस्तों खबर यहीं समाप्त करता हूं अपने निराले अंदाज के साथ, और ये निराला अंदाज पसंद आया हो भाई, शौक है खबरें डालने के तरीके तरीके होते हैं। अब मैं समाचार पढ़ के सुना था, ये कटिंग डालूं वो कटिंग डालूं, मैं भी थोड़ा हो जाता हूं, आपको भी थोड़ा सा इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट मिलना चाहिए, और मुझे भी थोड़ा सा शौक है तो शौक के लिए वीडियो बनाता हूँ, पैसे के लिए नहीं, समझ लीजिए, ठीक है ना। तो अब ये पूरा हो गया, राहुल गांधी के बारे में आपने सुन लिया, राहुल गांधी ने क्या बोला, अब सिंधिया जी ने क्या बोला और मोदी जी ने क्या बोला। अब ये तीन तीनों ने क्या क्या बोला और आपने कैसे उसको तोला, 50 ग्राम, 100 ग्राम, 600 ग्राम, 1 किलो, तो जितना तोला उतने किलो कम से कम comment कीजिए और शेयर कीजिए दोस्तों। नमस्कार, जय हिंद। आऊंगा लौट के एक बार फिर Azad Hind Awaaz news के लिए आपके बीच में।